नमस्कार मैं डॉक्टर स्टीश शार्मा दियेच्छ मस्, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लिकोरिया के बारे में बात कर रहे हैं। लिकोरिया जिसे हम स्थेट प्रदर भी डह सकते हैं। कि अडियों के आर्जहा घुनों से अपपानीा ठाम कि Zug पानी आता है क dive ृबॉजेए कि संहे होता है और कई वार्ट थैलो पेली पन में बियाता है तो जो पेजियों के निवे घुपल्लबॉम है ईन दैटा है कि उधा जफ्ठें की वजह से का अधितर होता है जा चाहे हो फैजायना में हो, ओवरी में हो, या फैलोपियन ट्यूब में कोई इन्फेक्शन हो गया हो, जिसके वज़र से अफसर लिकोरिया की प्रॉडम होती है, या फिर यूं कहें कि बहुत जादा जो दिमाग काट में टेंशन रखते हैं, बहुत जादा मानसिक तनाव म में रहती हैं, उन आवड़ों को अधिकतर लिकोरिया की प्रॉडम हो सकती है, क्योंकि आजकल की आवड़ों गर के साथ साथ जॉब भी करती हैं, बिजनस भी करती हैं, जिससे उनको दोहराट टेंशन रहता है, घर का भी टेंशन रहता है, पारिवारी टेंशन भी रहता है और साथ में जॉब का टेंशन भी है जिसकी वज़ा से वो पूरी तरह से समझस्थ से नहीं भिटा पाती और उनको कही न कहीं प्रॉब्लम आकर लिकोरिया की प्रॉब्लम अक्सर हो जाती है क्योंकि वो अपने शरीर पर और अपने आप पर प्रॉपर ध्यान नहीं दे पाती है क्योंकि वो जॉब कर रही है साथ में परिवार को समझ रही है तो परिवार को और जॉब को समझते समझते वो अपने आप पर प्रॉपर ध्यान नहीं दे पाती है जिसकी वज़ा से अक्सर लिकुरिया दिशिकात हो जाती है तो इसके लिए अगर वो अपने लिए थोड़ा बहुत समय निकालें जैसे सुभाज़ा होट के मतलब योगा वगरा करें या मेडिटेशन करें थोड़ा मॉर्निंग वाग करें तो मेंटली काफी हद तक फ्रेश रह सकती है जिसकी वज़ा से लिकुरिया की प्रब्लम काफी हद तक आराम में जाएगा इसकी साथ-साथ अतना खाने पीने का भी विशे इश्तिहान रखना चाहिए उनको समय पर खाना है पॉस्टिक खाना लेना है जैसे हरी सबजियां है वो इससे उनको मतलब इस तरीके ती प्रब्लम ना है और साफ सपाई का विशे इश्तिहान रखें तो इतना करने के बाद अगर किसी को परिशानी होती है तो मैं उनको बहुत अच्छी दवा बता रहा हूं दवा का नाम है दॉक्टर प्रदर प्लस बीसी 13 यह टेक्टिस दवा होता है पीने के लिए डॉक्टर प्रदर डॉप जिसकी 20 विश्पून दवा की एक कप पानी के अंदर मिलाकर दिन में चार बार पीना होता है और इसके साथ बायोकेमिक नंबर 13 की टैबलेट होती है जो चार-चार गोली दिन में तीन बार चूशनी होती है दवा को बिमारी के अधार पर कम से कम दो तीन मेना चरूब लेना चाहिए दवा के साथ खुश्बू वाली चीज़ें नहीं लेनी है जैसे कच्छा प्याज, कच्छा लैसुन, लाइचीज, सौफ, लिंग, कॉफी और ज्यादा तरीफ अली चीज़ें ना लें अधिक जानकारी के लिए कॉंटेक्ट नमबर भी नोट कर सकते हैं 828574200 अगर आपको मुरा विदियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब देरों करें तेंग